तो दोस्तों, मार्केट में एक ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी देखने को मिल रही है और मार्केट की वॉलेटिलिटी आपको एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर को लगातार अपॉर्चुनिटीज़ दे रही है इन्वेस्टमेंट के लिए। अब बाय पर डिप्स पे बाय करना है नहीं करना है, इस पे मैंने सेपरेट डिटेल वीडियो में बात की थी, जिसमें मैंने डिस्कस किया था कि किन कंडीशंस में आपको डिप पर बाय करना ज़रूरी होता है और क्यों हर डिप पे आपको बाय करना ज़रूरी नहीं होता है, वो सारी चीज़ों पे हमने बात की थी। अब इस वीडियो में मैं कुछ स्टॉक्स के बारे में डिस्कस करने वाला हूं जो अच्छे खासे डिस्काउंट पे ऑलरेडी अवेलेबल है। अब आपको एक चीज यहां पर क्लियरली समझनी है कि इस वीडियो का पर्पस ये नहीं है कि मंडे को Stock market खुलती है आप इन सभी स्टॉक्स में इन्वेस्ट कर दें। जो प्राइमरी पर्पस मेरी हर वीडियो का रहता है कि आपको कुछ स्टॉक्स में बता पाऊं, उनके बारे में हम लोग डिस्कस कर सकें, उनके की सपोर्ट लेवल्स हम लोग डिस्कस कर सकें और उनमें से जो स्टॉक फंडामेंटली आपको अच्छा लगता है आप उसको अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कीजिए। जब जब उनमें आपके पास पैसा आता है, आपको इन्वेस्ट करने का टाइम मिलता है, तब आप उन स्टॉक्स में इन्वेस्ट कीजिए। आपको एक रेफरेंस पॉइंट देने की कोशिश इस वीडियो से मैं करने वाला हूं। तो काफी सारे लोगों के सवाल जिन स्टॉक्स पे आते हैं, हम एक एक करके उन्हीं स्टॉक्स को सबसे पहले कवर करने वाले हैं और डिस्कस करेंगे कि क्यों इनमें इन्वेस्ट करना चाहिए, नहीं करना चाहिए तो क्यों इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। सबसे पहले रिलैक्सो फुटवेयर पे काफी सारे लोगों का सवाल आता है। 769 के आसपास इसका शेयर अभी इस वक्त आ चुका है। तो देखिए, इस शेयर पे हम जब इसका शेयर 1000 रुपीस के आसपास हुआ करता था ऑलरेडी, तब भी इसका शेयर 30-40%, 50% डिस्काउंट पे उस वक्त हुआ करता था। तब से हम लोग इस चैनल पे स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं। अब यहां पर आपको एक चीज समझनी है, हालांकि इसका स्टॉक काफी ज्यादा गिर चुका है, 50 से 60% इसका स्टॉक गिर चुका है, लेकिन उसके बाद भी इसकी जो प्राइस टू अर्निंग रेशियो है वो अभी भी 124 के आसपास है, जो बहुत ही हायर लेवल पे इस वक्त भी नजर आती है। और दूसरी चीज, अगर हम इसके शेयर की वैल्यू पे बात करते हैं तो वो यहां पर इसको कोई भी सपोर्ट इस वक्त नहीं मिल रहा है। 1000 पे इसने थोड़े टाइम सपोर्ट बनाया था, लेकिन उसके बाद से एक फ्री फॉल इस शेयर में यहां पर चलते हुए नजर आ रहा है और वो फ्री फॉल के चलते 760 के आसपास ये शेयर आ चुका है। तो कंप्लीटली अवॉइड आपको इस वक्त इस शेयर को करके चलना चाहिए। लगातार गिरावट इसकी वैल्यू में आ रही है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो भी हायर साइड पे यहां पर नजर आता है। तो ये दो चीजें हैं जिसकी वजह से जब से ये शेयर 1000 पे है तब से हम लोग जब भी बात की है, मैंने क्लियरली आपको बोला है कि इस स्टॉक से थोड़ा सा आपको बचकर चलने की जरूरत है और यही चीज मैं अभी भी आपको इस शेयर में बोलने वाला हूं। दूसरा शेयर जिसपे लोगों का सवाल आ रहा है, लक्ष्मी ऑर्गेनिक के बारे में काफी सारे सवाल आ रहे हैं। अब ये शेयर भी फ्री फॉल में चल रहा है। दो रीजन है। सबसे पहले जो इसके रिजल्ट्स आ रहे हैं वो बहुत ज्यादा वॉलेटाइल आ रहे हैं। कभी 27 करोड़ के प्रॉफिट है तो कभी 9 करोड़ का प्रॉफिट रह जाता है, कभी 80 करोड़ का प्रॉफिट हो जाता है। तो इस वजह से एक जबरदस्त वॉलेटिलिटी यहां पर इसके प्राइस में भी देखने को मिल रही है और ये भी शेयर एक फ्री फॉल मोड में इस वक्त यहां पर चल रहा है। कंप्लीटली अवॉइड करके इस वक्त इस शेयर को चलिए।
फ्री फॉल चल रहा है, कब तक कहां कहां तक गिरेगा किसी को नहीं पता है। केमिकल सेक्टर की अगर आप प्राइस टू अर्निंग रेशो को कंपेयर करेंगे तो अभी भी ये हायर साइड पे नजर आता है, 43 के आसपास इसकी प्राइस टू अर्निंग रेशो भी इस वक्त यहां पर चल रही है। तो इसलिए ये शेयर भी एक अवॉइड वाले उसमें रखिए। हालांकि 40-50% की गिरावट है, लेकिन मैं एक चीज आपको हमेशा बोलता आ रहा हूं, Stock market में सिर्फ ये देखकर कि कौन सा शेयर 50%, 60%, 70% गिर गया है, आपको इन्वेस्ट नहीं करना है। तो ये शेयर भी इस वक्त कंप्लीट अवॉइड मोड में आपको रखना है। फ्री फॉल यहां पर चल रहा है, इसमें इन्वेस्ट करने के बारे में मत सोचिए, फ्री फॉल नाइफ की तरह ये शेयर इस वक्त यहां पर गिर रहा है। इसके अलावा एसबीआई कार्ड्स पे काफी सारे लोगों के लगातार सवाल आते हैं। तो देखिए एसबीआई कार्ड्स पे मैं मल्टीपल टाइम्स यहां पर बात कर चुका हूं। शेयर ने सात सौ रुपए का, साढ़े छह सौ से सात सौ रुपए का प्राइस मैंने आपको बता रखा है, लगातार सपोर्ट उस पे इसका रहता है। अभी रिसेंटली भी 699 के आसपास गया था जब हमने बात की थी उछाल करके, अब ये साढ़े सात सौ के आसपास आ गया है। अभी जब तक ये साढ़े सात सौ के आसपास रहता है थोड़ा सा अवॉइड करके चलिए। सात सौ रुपए पे मिलता है, जैसे हमने लास्ट टाइम पे भी बात की थी, सात सौ रुपए साढ़े छह सौ पे मिलता है, तो उस वक्त इन्वेस्ट करिए, वहां पर आपको एक पाँच दस परसेंट का अपसाइड आराम से अभी तक ये स्टॉक दे रहा है। फंडामेंटली अच्छा स्टॉक मुझे हमेशा से लगा है, लगातार प्रॉफिट में इंक्रीमेंट इसके यहां पर हुई है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो लगातार इसकी नीचे गई है। तो मुझे लगता है कि जब मार्केट की कंडीशंस इंप्रूव होंगी, थोड़े इंटरेस्ट रेट हाइक में कमी आएगी, तो इस शेयर में एक अच्छा खासा तेजी उस वक्त देखने को मिलेगी। तो लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव से भी एक अच्छा शेयर मुझे लगता है, और शॉर्ट टर्म में भी साढ़े छह सौ सात सौ के लेवल पे इन्वेस्टमेंट करके एक शॉर्ट टर्म प्रॉफिट भी यहां पर इस शेयर में बन सकता है। तो ये दोनों चीजों को आपको यहां पर इस शेयर में समझ कर चलना है। इसके बाद बर्जर पेंट्स पे बहुत सारे लोगों का सवाल आता है। इंडिगो पेंट्स पे, एशियन पेंट्स में हमने लास्ट वीक ही अपनी वीडियोस में डिस्कशन की थी, तो काफी सारे लोगों का सवाल आया था कि बर्जर पेंट्स पे भी हम लोग डिस्कशन करें। तो देखिए, मैंने बर्जर पेंट्स के बारे में आपको एक ही चीज बोली थी कि ये समवेयर मिडल में ये शेयर यहां पर है। अगर स्मॉल कैप आप पेंट सेक्टर की कंपनी में जाते हैं तो इंडिगो पेंट्स मुझे काफी अच्छी कंपनी लगती है। हजार रुपए के प्राइस पे हमने लास्ट वीक में वीडियो में बात की थी, जो लास्ट वीक हमने किया था, आप देखेंगे आज वो ग्यारह सौ के आसपास वो शेयर आ चुका है। दस परसेंट का रिटर्न एक हफ्ते में ही इस शेयर ने आपको दे दिया है। अगर आप लार्ज कैप में जाते हैं तो एशियन पेंट्स ऐसी कंपनी है जहां पर एक स्टेबल रिटर्न्स मिल सकती है। हालांकि एशियन पेंट्स पे कितने शेयर, कितने रुपए पे इन्वेस्ट करना चाहिए वो हम सेपरेट वीडियो में बात कर चुके हैं। अब बर्जर पेंट्स पे अगर हम बात करते हैं तो ये समवेयर वेयर बिटवीन में यहाँ पर, यहाँ पर आती है, तो इसलिए मुझे पर्सनली बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव बर्जर पेंट्स का शेयर नहीं लगता है, इस रीजन की वजह से कि अगर मुझे स्मॉल कैप पेंट सेक्टर में इन्वेस्ट करना है तो इंडिगो पेंट्स, लार्ज कैप में करना है तो एशियन पेंट्स। ये मेरे एक बहुत सिंपल थ्योरी पेंट सेक्टर में रहती है। लेकिन अगर आपको अच्छा लगता है फंडामेंटल बर्जर पेंट्स का, अगर आपको लगता है अच्छा है, सपोर्ट लेवल की बात करें तो अपने की सपोर्ट लेवल्स पे ये शेयर चल रहा है। एक साल का अगर आप देखेंगे 580, 570, 550 से 580 की रेंज है जिसपे ये शेयर चलता है और उसी लेवल्स पे इस वक्त इसका शेयर आ चुका है। तो अगर आपको ये शेयर अच्छा लगता है, ये काफी की लेवल्स हैं जहां पर एक इंस्टॉलमेंट आपको डालने की जरूरत है अगर आप बर्जर पेंट्स के शेयर में इन्वेस्ट करने के बारे में सोच रहे हैं, आपको लग रहा है कि अच्छा शेयर है जो यहां से एक अच्छी खासी रिटर्न्स आपको दे सकता है, तो इस की लेवल्स को आपको यहां पर ध्यान में रखने की जरूरत है। इसके अलावा दोस्तों और जो काफी सारे लोगों के सवाल जिन कंपनीज पे यहां पर आ रहे हैं उसमें कुछ आईटी सेक्टर की कंपनीज में काफी सारे लोगों के सवाल आते हैं। तो देखिए मिड कैप सेगमेंट में अगर हम जाएंगे तो दो शेयर्स जो मुझे इस वक्त काफी अच्छे लेवल्स पे यहां पर नजर आ रहे हैं। पहला है एफले इंडिया। तो एफले इंडिया पे हमेशा से 1000 के जो लेवल्स हैं वो बहुत क्रिटिकल लेवल्स रहे हैं। कंपनी के बारे में हमने डिटेल सेपरेट वीडियो की हुई है। बेसिकली कंपनी ये एडवर्टाइज, ऑनलाइन एडवर्टाइजमेंट के काम में है, जो आपको नोटिफिकेशंस आती है अलग अलग ऐप से, उस काम में ये कंपनी है। तो काम वाइज काफी अच्छा फ्यूचरिस्टिक काम है इसका, काफी अच्छी कंपनी है। एक एमएनसी है, यूएस बेस्ड कंपनी है, जिसका इंडिया की कंपनी यहां पर लिस्टेड कंपनी है एफले इंडिया। वन थाउजेंड रुपीज के आसपास इसका शेयर आ चुका है और बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल इसने वन थाउजेंड रुपीज पे यहां पर दिखाया है। तो नेक्स्ट वीक अगर मार्केट में उछाल आता है तो इस शेयर के जो लेवल्स हैं ये काफी अच्छे अट्रैक्टिव लेवल्स हैं, जहां से इस शेयर में अच्छा उछाल देखने को आपको मिल सकता है। एक साल का चार्ट अगर आप इसका देखेंगे आपको साफ दिखेगा कि वन थाउजेंड के काफी अच्छा सपोर्ट के लेवल से फंडामेंटली काफी अच्छी कंपनी है, एक कंसिस्टेंट रिटर्न्स यहां पर दे रही है, consistent profit growth, sales growth यहां पर इस कंपनी में रही है। ऐसे ही हैप्पीएस्ट माइंड भी एक ऐसी ही कंपनी रही है, एट हंड्रेड से एट थर्टी के लेवल्स पे मिलती है। लास्ट टाइम भी हमने बात की थी, एट हंड्रेड से एट थर्टी के लेवल्स में मिलती है। एक इंस्टॉलमेंट जाने का टाइम इस कंपनी में आ जाता है। काफी अच्छे की लेवल्स हैं ये, जहां पर ये कंपनी अच्छे रिटर्न्स आपको प्रोवाइड कर सकती है। तो उन लेवल्स का यहां पर आपको ख्याल रखना है जहां पर इन्वेस्टमेंट के मौके आपको ये कंपनी प्रोवाइड कर रही है। अच्छी कंपनी है, आईटी सेक्टर की कंसिस्टेंट ग्रोथ है, कंसिस्टेंट रिटर्न्स ये कंपनी यहां पर दे रही है। लार्ज कैप सेगमेंट में एचसीएल टेक पे काफी सारे लोगों के सवाल आते हैं। तो एचसीएल टेक में भी दोस्तों मैं एक चीज यहां पर बोलूंगा कि कंपनी अच्छी कंपनी है, डिविडेंड यील्ड इसका काफी अच्छा है, चार पांच परसेंट का डिविडेंड यील्ड ये कंपनी आपको दे देती है। और वन थाउजेंड जो हमने काफी बार इस कंपनी के बारे में बात की है, वन थाउजेंड से वन थाउजेंड फिफ्टी ये अच्छे लेवल्स हैं यहां पर इस कंपनी के। हालांकि अभी इलेवन हंड्रेड के आसपास चल रहा है, तो वन थाउजेंड से वन थाउजेंड फिफ्टी के लेवल्स पे ये शेयर आपको मिलता है, तो एक अच्छी इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटी इस शेयर में भी आपकी हो सकती है। इसके अलावा H D F C life पे लगातार हर वीडियो में कमेंट्स आते हैं। तो देखिए H D F C life में इस वक्त मैं एवरेजिंग कर रहा हूं। मैं फोर एटी, फोर एटी फाइव के लेवल्स पे पिछले हफ्ते काफ़ी पैसे यहां पर H D F C life में इन्वेस्ट किए हैं और लगातार मुझे लगता है कि आने वाले कुछ टाइम तक मैं इन्वेस्ट करने वाला हूं। फोर फिफ्टी से फाइव हंड्रेड की रेंज मुझे लगती है कि ये लास्ट रेंज है, इससे नीचे शेयर नहीं जाना चाहिए। और फाइव हंड्रेड की तो रेंज हमने काफ़ी टाइम तक बात की है जहां पर ये रेंज रही है। फंडामेंटली अच्छी कंपनी है, सेक्टर वाइज अच्छा है, तो मुझे कोई नेगेटिविटी यहां पर नजर नहीं आती। और मैं हमेशा से Stock market में एक ही चीज फॉलो कर रहा हूं कि अगर कंपनी अच्छी है, शेयर में गिरावट आ रही है और समझ नहीं आ रहा कि इतनी बड़ी गिरावट क्यों आ रही है, तो एक लगातार इन्वेस्टमेंट के मौके होते हैं स्टैगर्ड मैनर में इन्वेस्ट करने के। लाइफ इंश्योरेंस में आप बोल सकते हैं कि ये जो रिजल्ट अभी रिसेंटली बजट में अनाउंसमेंट हुई है इसकी वजह से गिरावट है, लेकिन बहुत ज़्यादा इंपैक्ट नहीं आने वाला इसके ओवरऑल ग्रोथ में, उस चीज़ को भी आपको यहाँ पर समझ कर चलना है। तो दोस्तों ये कुछ शेयर्स थे जिसपे काफ़ी सारे लोगों के सवाल आ रहे थे, उम्मीद करता हूँ आपको हेल्प मिलेगी। कुछ और शेयर्स हो तो आप कमेंट करके बताइएगा, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर डिस्कस करेंगे। मेरी तरफ से बस इतना ही, धन्यवाद।